नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है दोस्तों आज हम एक बार फिर बहुत खास पेड़ के बारे में बताने वाले हैं जो कई ओस्दिये गुणों से बरपूर होता है इस पेड़ का नाम है बकाइन इसे कड़वा नीम भी कहा जाता है यह सरीर की कई समस्यां को खतम करके हमें सहत मन्द रखने में मददगार होता है तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बेमिसाल फाइदों के बारे में बकाइन नीम के कुछ और नाम भी है जैसे बकरिला, महनीम, ड्रेक और बकाइन हाँ जी दोस्तों इसे आपके यहां पर किस नाम से जाना जाता है यह हमें कमेट करके जरूर बताएगा तो चलिए दोस्तों बकाइन के फाइदों के बारे में बात करते हैं बकाइन पेट दर्द में फाइदे मन्द है पेट दर्द होने पर बकाइन की 100 गराम जाल एक लिटर पानी में उबाल ले एक त्याही रह जाने पर इस में 10 गराम सोट चुरन मिलाल ले इसको 10 अमल सुबह सम सेवन करने से पेट दर्द समफ हो जाता है बकाइन चरम रोगों में भी फाइदे मन्द है बकाइन चरम रोगों की सवसे उतम दवा है खुजली होने पर इसके पतों को फलों को और चाल को पीश कर लेप लगाने से बहुत शिगरता से अराम मिलता है बकाइन के तेल को कपूर में मिलाकर फोड़े फुनसी, खुजली और रूखी तवचा पर लगाने से बहुत तिवर गती से अराम मिलता है बकाइन शिर के गंजे पन में भी फाइदे मन्द है 25 गराम बकाइन के बीजों को सोमल नारिल तेल में डालकर तब तक गरम करे जब तक की बीज जल नहीं जाए इस तेल को गंजे शिर पर लगाने से दीरे दीरे नए बाल उगना सुरू हो जाते है बकाइन चोट लगने पर भी फाइदे मन्द है यदि चोट लगने पर रक्त का ठका जम गया हो तो बकाइन नीम के पतों या चाल को पीज कर रक्त के ठके वाले भग पर बांद दे कुछी गंटों में रक्त का ठका ठका फट जाएगा देने बाद दोस्तों जिदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें देने बाद दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक बार फिर नई जानकरी के साथ